Hi everyone, welcome to Apna Campus. मैं हूं pushpendra yadav. तो यार dseu में कुछ कोर्सेज ऐसे हैं जहां पे अगर आपको एडमिशन लेना है तो उसके लिए आपको देना होगा एंट्रेंस एग्जाम। तो भाई कोर्सेज कौन-कौन से हैं, वहाँ पे एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, एग्ज़ाम का सिलेबस क्या होगा, एग्ज़ाम की डेट क्या है, ये सब कुछ आज मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखना और पूरा देखना, सारी बातें आपको समझ में आ जाएंगी। और साथ में आप एक अपने साथ कॉपी और पेन भी रखना ताकि जो भी इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताऊँ आपसे रिलेटेड, आपके कोर्स से रिलेटेड, उसे आप नोट डाउन कर सकें, तो आपको समझने में ज़्यादा आसानी होगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात मैं आपको और बोलना चाहूँगा कि इस चैनल पे आपको dseu के रिगार्डिंग फ्यूचर में जो भी अपडेट आएगी या जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी सब कुछ मैं आप लोगों को यहाँ पे बताता रहूँगा, तो उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं एंट्रेंस एग्जाम के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं एंट्रेंस एग्जाम की डेट के बारे में। तो यार यहाँ पे dseu ने जो एग्ज़ाम की Dates है उसको अनाउंस कर दिया है। आपका एग्ज़ाम टेंथ जुलाई को और इलेवन जुलाई को एग्ज़ाम होगा। अब यहाँ पे दो डेट से मतलब दो दिन एग्ज़ाम नहीं होगा, बल्कि आप कुछ बच्चों का एग्ज़ाम टेंथ जुलाई को रहेगा और कुछ बच्चों का एग्ज़ाम इलेवन जुलाई को होगा। अब आपका एग्ज़ाम किस दिन होगा ये कैसे पता चलेगा, तो उसके लिए आपका जब एडमिट कार्ड आएगा तो उसमें लिखा होगा कि आपका एग्ज़ाम किस डेट को है और टाइमिंग वगैरह क्या है, सब कुछ उसमें लिखा होगा। तो उसके हिसाब से आपको अपना एग्ज़ाम देना होगा। तो ये एग्ज़ाम की डेट की बात हो गई। अब हम बात करते हैं कि किस किस कोर्स के लिए आपको एग्ज़ाम देना होगा। तो यहाँ पे आपके, अ, जिन बच्चों ने फुल टाइम डिप्लोमा प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रखा है उनका एग्ज़ाम होगा। जिन्होंने lateral entry to full time diploma programme के लिए अप्लाई कर रखा है उनका एग्ज़ाम होगा। जिन्होंने एडवांस डिप्लोमा प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रखा है उनको एग्ज़ाम देना है। और जिन्होंने BA digital media and design course के लिए अप्लाई कर रखा है उनको एग्ज़ाम देना है। तो इनमें से अगर आपने किसी भी कोर्स के लिए अप्लाई कर रखा है तो फिर आपका एग्ज़ाम होगा। इसके अलावा बाकी जो भी कोर्स हैं उसके लिए कोई एग्ज़ाम dseu में नहीं कराया जाएगा। और ये जो एग्ज़ाम है, अब एग्ज़ाम होगा कैसे, तो एग्ज़ाम आपका ऑनलाइन मोड में होगा और आपको एग्ज़ाम घर से ही करना है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। बस ज़रूरी ये है कि आपके पास एक अच्छा सा इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए ताकि आप, आप लोग एग्ज़ाम आसानी से दे सकें। तो ये कुछ बेसिक बातें हो गई। अब हम एग्ज़ाम के पैटर्न को समझते हैं। तो यहाँ पे जो भी चीज़ें आपके कोर्स से रिलेटेड हो, जिस कोर्स के लिए आपने अप्लाई कर रखा है, उसे प्लीज़ आप लोग नोट डाउन कर लेना, तब आपको समझने में ज़्यादा आसानी होगी। तो एग्ज़ाम में आपके काफ़ी सारे सेक्शन रहेंगे, मतलब आपका जो एग्ज़ाम रहेगा वो काफ़ी सारे सेक्शंस में बटा होगा। तो इसमें जो सेक्शन ए है, सेक्शन बी है, ये सभी बच्चों को करना होगा, चाहे आपने किसी भी कोर्स के लिए क्यों ना अप्लाई कर रखा हो, सभी बच्चों को सेक्शन ए और सेक्शन बी अटैम्प्ट करना है। जिन बच्चों ने इंजीनियरिंग के प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रखा है उन बच्चों को सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी, अ, अटैम्प्ट करना है। जिन बच्चों ने फार्मेसी के प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रखा है उन बच्चों को सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन डी का एग्जाम देना है। और जिन बच्चों ने कॉस्मेटोलॉजी एंड हेल्थ प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रखा है उन बच्चों को सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन ई का एग्जाम देना होगा। अब यहाँ पे कट ऑफ कैसे आएगी वो भी बता रखा है। तो यहाँ पे आपको जो अपने एग्जाम में अगर आप जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं तो आपको थर्टी परसेंट मार्क्स या उससे ज़्यादा स्कोर करना होगा। अगर आप गर्ल कैंडिडेट हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट मार्क्स या उससे ज़्यादा स्कोर करना होगा।
वहीं पे अगर आप एससी या एसटी कैटेगरी से आते हैं तो आपको 20% मार्क्स से ज़्यादा स्कोर करना होगा। तो ये एग्जाम की कट ऑफ की बात हो गई। अब इसके बाद dseu ने क्या कर रखा है कि उन्होंने अलग-अलग कोर्स के लिए जो एग्जाम होगा उसको उन्होंने अलग-अलग नाम दे रखे हैं। तो अब किस कोर्स के लिए कौन सा एग्जाम होगा अब हम उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पे एक बात का आप लोग और ध्यान रखना कि जो भी सेक्शन आप अटेम्प्ट करोगे सभी सेक्शन में आपको 1/3 से ज़्यादा मार्क्स लाने होंगे हर सेक्शन में। अगर आपके किसी भी सेक्शन में 1/3 से कम मार्क्स आते हैं तो फिर आप एडमिशन के लिए यहाँ पे एलिजिबल नहीं रहोगे। और यहाँ पे एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन आएंगे सभी क्वेश्चन इक्वल मार्क्स के होंगे। अब कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स का होगा ये नहीं बता रखा, पर सारे क्वेश्चन इक्वल मार्क्स के रहेंगे। मतलब अगर आपका एक क्वेश्चन मान लो 2 मार्क्स का है तो सारे क्वेश्चन फिर 2 मार्क्स के ही रहेंगे। तो मतलब सभी क्वेश्चन इक्वल मार्क्स के होंगे। और यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि आपके एग्जाम में किसी भी तरह की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पर dseu ने क्या कर रखा है कि अलग-अलग कोर्स के बच्चों के लिए अलग-अलग एग्जाम बना रखे हैं, मतलब उनको अलग-अलग नाम दे दिया है। तो सबसे पहले एग्जाम हमारा आता है कॉमन एंट्रेंस टेस्ट। अभी एग्जाम किन बच्चों के लिए है, तो जिन बच्चों ने इंजीनियरिंग डिप्लोमा के कोर्स के लिए अप्लाई कर रखा है, या फिर कॉस्मेटोलॉजी एंड हेल्थ के लिए अप्लाई कर रखा है, या फिर फार्मेसी वाले कोर्स के लिए अप्लाई कर रखा है, उन बच्चों को ये वाला एग्जाम देना है। उन बच्चों को कौन सा एग्जाम देना है, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट CET का एग्जाम देना है। इस एग्जाम में आपके 5 सेक्शन होंगे, section A B C D E, 5 section होंगे, पर आपको सारे सेक्शन अटेम्प्ट नहीं करने। जो बच्चे इंजीनियरिंग वाले हैं उनको अटेम्प्ट करना है सेक्शन ए बी सी, जो फार्मेसी वाले बच्चे उनको अटेम्प्ट करना है सेक्शन ए बी डी, और जो बच्चे कॉस्मेटोलॉजी एंड हेल्थ वाले हैं उनको अटेम्प्ट करना है सेक्शन ए बी ई। अब इसके लिए टाइमिंग कितनी होगी, तो यहाँ पे आपका सेक्शन ए और बी का मिला के 30 मिनट का टाइम दिया जाएगा, और बाकी जो भी सेक्शंस हैं सेक्शन सी डी ई सभी सेक्शन के लिए आपको थर्टी थर्टी मिनट का टाइम दिया जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान देना कि अगर मान लो आपने एक से ज़्यादा स्ट्रीम के लिए अप्लाई कर रखा है, मतलब आपने इंजीनियरिंग के लिए भी अप्लाई कर दिया, फार्मेसी के लिए भी अप्लाई कर दिया, ये मैं एग्जांपल लेके बता रहा हूँ आपको, तो उस केस में आपको दोनों वाले एग्जाम देने होंगे। मतलब आपको इंजीनियरिंग का एग्जाम कौन सा है ए बी सी, फार्मेसी का एग्जाम कौन सा है ए बी डी, तो आपको दोनों देने होंगे, आपको ए बी सी डी ये पूरा अटैम्प्ट करना होगा। तो इसी तरह से आपने अगर एक से ज़्यादा के लिए अप्लाई कर रखा है तो फिर आपको वो दोनों एग्जाम देने होंगे। इसके बाद अगला एग्जाम आता है क्रिएटिव एप्टीट्यूड टेस्ट। अभी एग्जाम किन बच्चों के लिए है, जिन बच्चों ने diploma in architecture, applied art, interior design, fashion design and technology या फिर BA digital media and design के लिए अप्लाई कर रखा है, उन बच्चों को जो एग्जाम देना होगा उस एग्जाम का नाम है क्रिएटिव एप्टीट्यूड टेस्ट। अब इस एग्जाम में आपके 3 सेक्शन होंगे, section A, section B, section C. यहाँ पे आपका जो सेक्शन ए होगा वो आपका होगा 15 मिनट का, सेक्शन बी होगा आपका 10 मिनट का और सेक्शन सी आपका होगा 15 मिनट का। मतलब टोटल आपको 40 मिनट का एग्जाम देना होगा। और यहाँ पे ध्यान देना कि इस वाले क्रिएटिव एप्टीट्यूड टेस्ट जो है यहाँ पे आपके 2 स्टेज होंगे, स्टेज 1 और स्टेज 2। स्टेज 1 आपका जो होगा वहाँ पे आपका एक एग्ज़ाम होगा जो कि आपको घर से ऑनलाइन एग्ज़ाम देना होगा।
अगर आप उसको पास कर लेते हो तो फिर आपका स्टेज टू होगा, जो कि आपका ऑफलाइन एग्जाम होगा। आपको DSU के कैंपस पे जाके एग्जाम देना होगा। इस एग्जाम का नाम होगा स्किल टेस्ट, ठीक है। तो ये आपका स्टेज टू होगा, जो कि आप स्टेज वन पास कर लोगे तो फिर आपको ये देना होगा। इसके बाद आता है ADAM entrance test. जिन बच्चों ने एडवांस डिप्लोमा वाले कोर्स के लिए अप्लाई कर रखा है उनके लिए एग्जाम होगा। इस एग्जाम में section A, B, C, D, E, F, G इतने सेक्शन होंगे और सभी सेक्शन से आपको क्वेश्चन करने होंगे और सभी सेक्शन के लिए आपको टेन मिनट का टाइम दिया जाएगा। मतलब यहाँ पे आपके टोटल सेवन सेक्शन हैं तो आपको टोटल सेवेंटी मिनट का टाइम दिया जाएगा। अब इसके बाद अगला एग्जाम हमारा आता है लेटरल एंट्री एंट्रेंस टेस्ट। जिन बच्चों ने lateral entry to full time diploma course के लिए अप्लाई कर रखा है उनको ये वाला एग्जाम देना है। इस एग्जाम में दो सेक्शन होंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी, और दोनों सेक्शन के लिए आपको ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट का टाइम दिया जाएगा। मतलब यहाँ पे आपको फोर्टी मिनट का टाइम दिया जाएगा। अब इसके बाद बात करते हैं सिलेबस के बारे में कि आपको किस एग्जाम के लिए कौन सा सिलेबस आपका आएगा, क्या सिलेबस रहेगा। तो जिन बच्चों ने इंजीनियरिंग डिप्लोमा के लिए अप्लाई कर रखा है उनको यहाँ पे तीन सेक्शन होंगे, section A, section B, section C. इसमें आपका सेक्शन ए से आएगा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड लॉजिकल रीजनिंग, यहाँ से फिफ्टीन क्वेश्चन होंगे। सेक्शन बी आपका होगा कम्युनिकेशन स्किल, यहाँ से फिफ्टीन क्वेश्चन होंगे। सेक्शन सी आपका होगा क्लास टेंथ की साइंस और मैथ, यहाँ पे आपके थर्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद हमारा आता है डिप्लोमा इन फार्मेसी वाला कोर्स। इस यहाँ पे आपके सेक्शन ए आपको देना है, सेक्शन बी देना है, सेक्शन डी देना है। सेक्शन ए और सेक्शन बी सेम वही रहेगा, सेक्शन डी आपका बदल जाएगा। तो इसमें क्या रहेगा, यहाँ पे आपको क्लास ट्वेल्थ की जो साइंस है एंड ह्यूमन रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं, ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो आपके आएंगे। यहाँ पे आपके टोटल थर्टी क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। इसके बाद अगला कोर्स आता है diploma in cosmetology and health. यहाँ पे भी सेक्शन ए और सेक्शन बी सेम रहेगा। सेक्शन ई आपको एक्स्ट्रा आपके लिए रहेगा अलग से। इसमें आपके क्लास टेंथ की जो साइंस है वो आपसे पूछी जाएगी। यहाँ पे टोटल थर्टी क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद हमारा आता है क्रिएटिव एप्टीट्यूड टेस्ट। इसमें मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे दो स्टेज होंगी। पहला आपका स्टेज वन होगा जो कि आपका थ्योरी टेस्ट होगा, जो कि आपको ऑनलाइन घर से देना होगा, और दूसरा आपका होगा स्टेज टू जो कि आपको सेंटर पे जाके देना होगा। तो पहले बात करते हैं स्टेज वन के बारे में। तो स्टेज वन में आपका सेक्शन ए होगा, यहाँ पे आपके इंग्लिश और मैथ के क्वेश्चन होंगे फिफटीन क्वेश्चन। सेक्शन बी आपका होगा general knowledge and creative awareness, यहाँ पे टेन क्वेश्चन आएंगे। सेक्शन सी आपका होगा logical reasoning and analytical skill, यहाँ से पंद्रह क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद अगर आप इसको पास कर लेते हो फिर आपका सेक्शन स्टेज टू होगा स्किल टेस्ट, इस ये आपका डेढ़ घंटे का होगा। यहाँ पे आपका सेक्शन ए जो होगा इसमें drawing test on still life study वाले क्वेश्चन आएंगे। सेक्शन बी आपका मेमोरी ड्राइंग के क्वेश्चन आएंगे। अब इसके बाद हमारा आता है एडवांस डिप्लोमा वाला कोर्स। यहाँ पे आपके section A B C D E F G वाले होंगे। यहाँ पे सभी सेक्शन से आपके टेन टेन क्वेश्चन होंगे।
सेक्शन ए इंग्लिश होगा, सेक्शन बी एनालिटिकल रीजनिंग होगा, सेक्शन सी न्यूमेरिकल एबिलिटी होगा, section D current affair and general knowledge होगा, सेक्शन ई होगा आपका होगा electrical and electronics, section F होगा मैकेनिकल, सेक्शन जी होगा फिजिक्स। सभी सेक्शन से यहाँ पे टेन टेन क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके बाद आता है lateral entry to full time diploma programme. यहाँ पे आपके दो सेक्शन होंगे और दोनों सेक्शन से आपके ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सेक्शन ए आपका होगा quantitative aptitude logical reasoning, section B आपका होगा कम्युनिकेशन स्किल। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी आपके dseu के एंट्रेंस एग्जाम के बारे में। आई होप ये सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो या Instagram पे डीएम कर सकते हो। और वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ताकि उनकी भी कुछ हेल्प हो सके। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में।